वो पानी की घूंट जो जिंदगी दिला दे, अरबों रुपए से भी बाजार से उस क्षण खरीदी नहीं जा सकती। तो इसलिए भाई सतगुरु के परोपकार उसको तो जीव कभी भुलाए ही ना, क्योंकि सतगुरु मौला ऐसे परोपकार करते हैं और कभी एहसान नहीं जताते कि मैंने तेरे पे परोपकार किया। हाँ, ये जरूर बताते हैं कि अगर तू बुरे कर्म करता रहा, किए गए परोपकार तो कोई बात नहीं, पर आने वाले भयानक कर्म तुझे भोगने पड़ेंगे, फिर मत चिल्लाना। तो इसलिए अपने सतगुरु मौला का शुक्राना करते रहो, ज्यादा फन्ने खाना बनो, क्योंकि नन्हे खा बनते देर नहीं लगती। जो इंसान अपने आप को फन्ने खा, मालिक को गालियां निकालते रहते हैं, परवाह नहीं करते, फिर कोई पता नहीं लगता, क्या पता वो जुबान ही बंद हो जाए जिससे गालियां निकाल दो, क्या पता वो कदम बंद हो जाएं जिनसे आप चल चल के दूसरों को यूं रिझाते हो। इसलिए ऐसे कर्म ना करो, फिर पछताओगे। हमने देखा है कई केसेस में, आजमाया है, वचनों के द्वारा समझाया, सत्संग में समझाया, ना जी मानना नहीं, और फिर वो हश्र होता है जिंदगी का, ना जीते में ना मरते में। इसलिए वो स्थिति आने से पहले पहले सुधर जाओ, छोड़ दो बुराइयां, छोड़ दो अहंकार, खुदी करो जाप राम का, करो गुणगान परोपकारों का, जो सतगुरु मौला ने किए हैं, उस परमपिता परमात्मा ने किए हैं। कोई परोपकार गिनाता है तो टोंट ना कसो, क्योंकि परोपकार गिनाना सुनाना दिल गुर्दे की बात। पीर फकीर के सामने अगर कोई झूठ बोलता है तो कुलों तक रगड़ा चला जाता है, और सच बोलता है तो कुलों तक खुशियां चली जाती हैं। ये दो ही चीजें होती हैं। तो इसलिए कहीं ऐसा ना हो खुद ही मजाक बन के रह जाओ, कोई मालूम नहीं, कुछ पता नहीं चलता इस कड़ल की नगरी में चलते चलते सिक्का कब खोटा हो जाए। चल रहा है चल रहा है, बढ़िया दाम मिल रहे हैं, और जब खोटा हो जाए तो ठक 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 कुछ भी नहीं। तो इसलिए भाई जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। हारमोनियम बजता है, बजते बजते कब उसकी सुरें बिगड़ जाएं और वो बेसुरा हो जाए कुछ मालूम नहीं। तो चलो उसको तो फिर भी कारीगर से सुरों में लाया जा सकता है। अब ढोलकी फट गई बजते बजते तो चलो फिर से उसको चेंज किया जा सकता है। लेकिन अगर शरीर में कुछ ऐसा हो गया तो फिर उसको वापस लाने में पता नहीं कितना टाइम लगे। कोई बीमारी लग गई, अंगहीन हो गए, अपंग हो गए, या ये पुर्जा ही हिल गया तो जाना इधर जाओगे इधर, बोलना कुछ और है निकलेगा कुछ और। तो क्यों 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 घमंड में, अहंकार में अपने अच्छे खासे जीवन को बर्बाद करने पे इंसान तुल जाता है। तो कभी भी कोई बुरा कर्म ना करो, कभी भी किसी को बुरा ना कहो। तेनू यार नाल की, तेनू चोर नाल की, अपनी निवेड़ तेनू होर नाल की। कौन क्या करता है क्या नहीं करता, किसी को कुछ लेना देना नहीं होता। चोर चोरी कर रहा है तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि आप भी चोरी करो। जुआरी जुआ खेलता है, सारा कुछ बर्बाद करता है, इसका मतलब ये नहीं कि आप भी जुआ खेलो।
ठीक है, कौन क्या करता है, फर्ज है एक सत्संगी का प्यार मोहब्बत से समझाना, नहीं तो आप अपने बारे में सोचो कि खुद में जो कमियां हैं उनको दूर कर लूं, इतना ही काफी है। तो भाई राम नाम पे चलने वाले ऐसे ही चला करते हैं, भक्ति इबादत करने वाले ऐसे ही चला करते हैं और मालिक का पल पल शुक्राना करते हैं। जो शुक्राना करते रहते हैं मालिक उनके कर्म पहाड़ जैसे चुटकियों में उड़ाते रहते हैं, पता ही नहीं चलने देते। इंसान को याद रखना चाहिए, जब गम आता है, दुख दर्द भयानक कोई परेशानी आती, क्यों ना उससे पहले ही भक्ति कर ली जाए, क्यों ना पहले ही उससे अपने सतगुरु मौला पे दृढ़ यकीन रख के आगे बढ़ते जाओ, ताकि वो परेशानियां आए ना और मालिक की खुशियों के आप हकदार बनते चले जाएं।